हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. इस वीडियो में हम बोर का मोटर रिप्लेस और फिट कैसे करना है देखेंगे। रिप्लेस का मतलब ये है कि जैसा आप, आप जब मोटर नया डालते हैं बोर के अंदर और वारंटी और गारंटी पीरियड में वो जल जाता है तो हम जो है इसको रिप्लेस करते हैं, यानी जहाँ से मोटर ले आए वहाँ पे हमको उसको ले जाके देना होता है। अगर आपका मोटर वारंटी में रहेगा तो आपको रिपेयर करके मिलेगा, अगर गारंटी में रहता है तो आपको जो है वो पीस टू पीस मिलता है। तो ये जो मोटर जल चुका है और ये गारंटी में है तो पीस टू पीस हम इसका मोटर कैसे रिप्लेस करना है, आपको दुकान पर जाके कैसे लानी है, मैंने आपको सब इसके अंदर वीडियो में दिखाया है। तो और फिट भी कैसे करना है वो भी बताया है। तो वीडियो को जो है आप लास्ट तक देखते रहिए। देखिए आपको जो है जितने भी इसका पैकिंग वगैरह है, यानी कि जो बांधे रहता है वायर, ये सब इसको काट लेना है। और अगर इसका आप पूरा फिटिंग देखना चाहते हो ए टू जेड बोर का, नए बोर में कैसे फिट करते हैं, तो उसका भी वीडियो जो है ऑलरेडी मैंने बना रखा है, तो आप देख सकते हो। आपको डिस्क्रिप्शन में उसमें लिंक मिल जाएगा पूरा फिटिंग का। तो देखिए आपको जो है बीच में से जॉइंट को अलग कर देना है। अभी जो है हम यहाँ पे चेक करते हैं मोटर जले या नहीं। तो देखिए जो है इसको आपको छील लेना है वायरों को, तीनों को भी। और इसके वायर जो है छील लेने के बाद में देखिए आपको एक मीटर का ज़रूरत पड़ेगा, मल्टीमीटर या मेगर। तो मैं यहाँ पे जो है मेगर का नहीं यूज़ कर रहा हूँ, मल्टीमीटर का यूज़ कर रहा हूँ। मल्टीमीटर की एक प्रॉप को लेना है और इस तरह से वायर लगा देना है तीनों में से कोई भी। और एक जो प्रॉप है मल्टीमीटर की वो बॉडी पे टच करना है। देखिए अगर ये मीटर की जो है सुई अगर ऊपर को उठती है तो मतलब हमारा मोटर जला रहेगा। देखिए सुई ऊपर उठ रही है इसकी, ये मोटर जल गया। तीन चार महीने हुए इसको बोर में डाले हुए और ये मोटर जो है वो जल गया। तो ये हम इसको जो है गारंटी में है तो इसको पीस टू पीस लेके आएंगे। तो जो इसमें जो नट लग रहे थे चार, जो कि तेरह एम एम यानी कि तेरह नंबर का पाना इसको लगता है, तो आपको जो है वो खोल देने है पूरे। खोल देने के बाद में देखिए पंप और मोटर को जो है वो अलग कर देनी है इस तरह से। आप जो है इसके अंदर आपको जो भी अपने इसका पैकिंग वगैरह निकाला था जब नया मोटर आया था वो जैसा का वैसा इसमें लगा देना है। जैसे कि यहाँ पे कप्पल, उसका चाबी, और देखिए इसके ऊपर का कैप भी उठा के रखा था ये कस्टमर ने। तो हम ये जो इसके अंदर पूरा लगा के जो है जैसे कि वैसे इसे फिट कर देते हैं। और ये जो उसका डब्बा देख रहे हैं आप पीछे, वो डब्बे के अंदर हम इसे डाल देंगे। और यहाँ पे रस्सी लगा रहता है तो इसे भी हम खोल के जो है पंप को अलग कर देना है, क्योंकि हमें पंप भी देना पड़ता है। मोटर पंप जो है वो साथ में जाता है पूरा मोटर। तो यहाँ से आपको अलग कर देना है। फिर हम इसका जो है पंप खोलेंगे। तो देखिए यहाँ से जो है पंप अलग कर देना है आपको। और जो है आपको जब दुकान पे जाओगे आप तो आपको जो है उसका बिल लेके जाना होगा। बिल लेके जाओगे तो ही जो है आपको रिप्लेस करके मिलेगा। तो ये मोटर जो है स्टेज बीस है इसके और एचपी जो है डेढ़ यानी वन पॉइंट फाइव। ठीक है, तो ये देखिए हमने दुकान पे लेके आ गया इसको और यहाँ पे जो है रख दिया नीचे। और यहाँ से हम जो है नया मोटर लेंगे तो ये बड़े ही हार्डवेयर की दुकान है, यहाँ से इन्होंने मोटर लिया था। हमारे शहर का जो है बड़ा हार्डवेयर दुकान है। तो चलिए मैं आपको दुकान के अंदर दिखा देता हूँ, बहुत सारी मोटर है यहाँ पे। तो देख सकते हो यहाँ पे अब देख कितनी सारी मोटर है। तो हम यहाँ से एक नया वाला मोटर लेके जाएंगे, वो मोटर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अभी कि जैसा वो मोटर जल गया, यहाँ पे बिल वगैरह चेक करेंगे ये सब, और हमें इसमें से जो है रिप्लेस वाली मोटर हमको दे देंगे। यानी कि वो जो जली हुई मोटर है वो पास में रख लेंगे इनके, और जो हमें नया मोटर हमें बीस टू पीस वाला दे देंगे।
तो आपको भी इसी तरह से जहाँ से मोटर खरीदते हो वहाँ पे जाके आपको बिल वगैरह सब लेके जाना है साथ में, और इस तरह से जो है मोटर को रिप्लेस करके ला लेना है। तो चलिए जो हम यहाँ से जो है मोटर ले लेते हैं और देखिए मोटर जो है हमने नी वाला लेके आ गया, वही बीस स्टेज और डेढ़ एच का यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए स्टेज बीस और एच पी डेढ़। तो आपको ये ध्यान में रखना है, आपका जो एच पी और स्टेज था वही लेके आना है। तो चलिए इसको जो है ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे नया मोटर है तो यहाँ पे क्लिप लगा रहते हैं मतलब फिटिंग के, तो इसको जो है अलग कर देना है। और जो हम फिर नया वाला मोटर जो है बाहर निकाल के आपको मैं दिखाता हूँ किस तरह का मोटर है ये। ये जो मोटर है परवन कंपनी का है। देखिए तो ये नया मोटर है हमारा। अब जो है नया मोटर को फिट करेंगे हम रिटर्न, हमने वो मोटर जो है वापस कर दिया। तो चलिए इसका जो है पैकिंग वगैरह जितना भी है पेपर पन्नी जो है वो सब निकाल देती है पैकिंग की। अब देखिए इसके अंदर जो है आपको फिट करने में ये ध्यान रखना है कि हम रिप्लेस वाली मोटर फिट कर रहे हैं, पूरी मोटर नहीं फिट कर रहे हैं, मतलब कि पाइप वगैरह सब ये, ठीक है। तो आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले ऊपर के नट खोल के कैप अलग कर देना है और इसके अंदर जो है पानी डालना होता है क्योंकि ये वाटर फील्ड मोटर है। तो इसके जो है पानी के नट खोल देना है। देखिए इस सुराख में से आपको पानी भरना है, पूरी मोटर को जो है वो पूरा फुल कर देना है पानी डाल के। और जो पानी डालते हैं हम अच्छा साफ़ वाला पानी डालना है, जो हम पीने का पानी डालते हैं, ख़राब पानी नहीं डालना है उसके अंदर। तो चलिए जैसे पानी डालने के बाद में इसके ऊपर जो नटा आते हैं वो लगा के आपको जो है पैक कर देना है, जिससे पानी जो है हमारा मोटर कभी नीचे गिर गया तो निकलता नहीं है बाहर। तो ये नट लगा के जो है कंप्लीट कर देना है। एक बार मैं और दिखा देता हूँ, देखिए डेढ़ एच पी और स्टेज जो है इसका बीस बीस है। तो ये मोटर जो है इसकी, अब चलिए इसका जॉइंट लगा दिया। अगर इस जॉइंट आप डिटेल में देखना चाहते हो तो इसका मैंने अलग से एक वीडियो बना रखा है डिटेल में किस तरह से आपको जॉइंट लगाना है आगे पीछे, ठीक है। आपका ऐसा जॉइंट लगेगा जो कि जलेगा भी नहीं, लाइफ टाइम चलेगा, यानी जलेगा भी नहीं और टूटेगा भी नहीं। तो वो वीडियो को आप जो है देख सकते हो। तो अभी जो है यहाँ पे इस तरह से मैं जॉइंट लगा के आपको फास्ट करके बता रहा हूँ। अगर आप डिटेल में देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इस तरह से आगे पीछे जॉइंट लगाना होता है, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे दिखा रहा हूँ सिर्फ। अब इसके बाद जो इसके अंदर वाटरप्रूफ टेपिंग होती है, अब जो इसके अंदर वाटरप्रूफ टेप मारेंगे हम और जो है पूरा जॉइंट को कंप्लीट कर देंगे। और फिर मोटर को फिट करके मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से आपको जो उसका पिले रखना है, कप्पल रखना है, वहाँ पे आपको जो है सही फिटिंग करना है। तो जो है पहले ये जॉइंट कंप्लीट कर लेते हैं। जॉइंट पूरा कंप्लीट कर लेना है इस तरह से आपको। तो देखिए जो ये हमारा जॉइंट जो है पूरा कंप्लीट हो गया। आप जो है चलिए हम जो है इसका पंप फिट कर दें। तो पंप देखिए इस तरह से आपको जो है वो फिट करना है। जो निप्पल रहती है उसमें ss nipple में उसे टाइट कर देना। देखिए आप जो है मोटर को और पंप को एक साथ फिट करेंगे हम, जेने के बीच में उसका जो है ज्वाइंट रहता है इस तरह से अलग अलग रहती है दोनों। तो पहले आप चाबी डाल देना है और कप्पल डाल देना है। चाबी डालना है उसको बोलना नहीं है चाबी को, और इसको सेट करके जो है इस तरह से बिठा देना है। देखिए इस तरह से, ठीक है। अब इसके ऊपर जो स्क्रू लगा देने हैं और उसको जो है अच्छे से टाइट करना है। देखिए चारों स्क्रू लगा देना है इस तरह से, चार स्क्रू आते हैं इसमें तेरह एम एम के, तेरह नंबर का पाना लगेगा इसको।
और इस तरह से जो है पूरे स्क्रू चारों तरफ से थोड़े थोड़े टाइट करनी है, एक साथ पूरे कोई भी स्क्रू टाइट नहीं करनी है, थोड़ा इधर का थोड़ा उधर का ऐसा आमने सामने के टाइट करना है। इस तरह से पूरा फिट होने के बाद में देखिए इसके अंदर पिले रहता है, कप्पल बोलते हैं इसको, यानी कि पिले रहना चाहिए। देखिए इस तरह से ये फ्री है अभी। अगर ये आपका इस तरह से प्ले नहीं आता है तो आपका मोटर जो है वो जाम रहेगा, और अगर आप तुम वैसे डाल देते हैं तो मोटर आपको प्रॉब्लम करेगा, बार बार जल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से फिर ये फिट होने के बाद में इसके ऊपर जाली आती है कि स्टील की, यानी कि कचरा नहीं जाना होना इसमें जैसा, इसलिए। तो देखिए इसको भी फिट कर देना है। इस जाली को लगाने के बाद में देखिए अब जो है इसका हम रस्सी जो रहता है, रस्सी को जो है जैसा का वैसा फिट कर देना है, जो हमने पुरानी मोटर में खोला था आपने देखा होगा। तो उस तरह से हम जो है इसके अंदर पूरा फिट कर देंगे। और पूरा बोर फिटिंग का अगर वीडियो देखना चाहते हो ए टू जेड नया मटेरियल का, नई बोर का, तो वो भी चैनल पे मेरे है दो वीडियो उसके, वो आप देख सकते हो। तो देखिए अब जब वायर जो है हमें वायर को सीधा करना है और इस तरह से जो है बांधना है वायर को, जिससे जो हमारा वायर है लटकता नहीं है। पूरे वायर को जॉइंट तक बाँध देना है, जो हमारा जॉइंट लगा रहता है वायर जब टाइट होता है मोटर डालते टाइम पे तो वो टूटे नहीं, इसलिए जो है हम इसे बांधते हैं। तो इस तरह से पूरा बाँध के जो है वो कंप्लीट कर देना है। तो देखिए जो मोटर है हमारा वो पूरा कंप्लीट हो गया, रेडी है बोर में डालने के लिए। इस तरह से पूरी फिटिंग कर देना है। और ये मोटर जल चुका था, हमने जो है इसके अंदर न्यू ला के अब रिप्लेसमेंट ली मोटर जो है अब बोर में डाल रहे हैं। तो इसमें चलिए मैं जो है फटाफट इसको जो है बोर में डाल देता हूँ और फिर हम इसको जो है ऑन करके देखेंगे किस तरह का इसका प्रेशर है और पानी है और वायर कैसे लगाना है पैनल में, मैंने आपको वो भी डिटेल्स में इसमें जो है बताया है। तो पहले जो है बोर डाल देते हैं इसमें, और ये बोर 370 फीट है और 350 पे डाला हुआ है। और ये हमारा बोर का पैनल, और इसमें वायर कैसे जोड़ना है बता देता हूँ। पहले देखिए ये ओल्ड मीटर और ये है एम्पियर मीटर, ये है पावर चेक करने का कितना वोल्टेज आ रहा है, इस ओल्ड मीटर में दिखता है दबाने के बाद में। यह स्टार्ट बटन और यह है ऑफ बटन, ठीक है। देखिए इसमें वायर कैसे जोड़ना है, यहाँ पे जोड़ना है आपको फेस करंट का, यहाँ पे जोड़ना है न्यूट्रल, यहाँ पे हो गया हमारा न्यूट्रल फेस दोनों जगह पे। और यहाँ पे मोटर के जोड़ने, यहाँ पे ब्लू वाला जोड़ना है मोटर का, और यहाँ पे जोड़ना है येलो वाला यानी पीले वाला वायर जोड़ना है मोटर के केबल का, और यहाँ पे रेड वाला जोड़ना है मोटर के केबल का। तो इस तरह से आपको पैनल में वायरिंग करना है। तो चलिए जो है मैं इसके अंदर फटाफट जो है वो वायरिंग कर लेता हूँ पैनल के अंदर। तो इस तरह से जो है आपको पूरे नट को ढीले करके वायर लगा के पूरा टाइट कर देना है। तो देखिए जो है हमारे पूरे वायर चले लग गए। अब देखिए मोटर हम पहले वोल्टेज चेक कर लेना है हमको, 200 के ऊपर है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से बोर को स्टार्ट कर दे, और अब ये देख सकते हो जो है पानी यहाँ पे अभी आएगा। इसको थोड़ा टाइम लगता है 10-15 सेकंड, तो थोड़ा वेट कर लेते हैं। देखिए जो है बोर के अंदर पानी आ गया बाहर, तो इसके अंदर प्रेशर वगैरह सब सही है। और जो पहले मोटर जला था वो एकदम हाई वोल्टेज हो गया था, इस वजह से जो है मोटर जल चुका था। तो ये रिप्लेस में हमने मतलब यानी कि गारंटी में था तो पीस टू पीस लेके आया। अगर आपका मोटर वारंटी में होगा तो आपको रिपेयर करके मिलेगा 4 या 5 दिन के बाद में। अगर गारंटी में रहता है तो आपको पीस टू पीस मिलता है।
तो देखिए इस तरह से जो है मोटर आपको पूरी फिट करना है। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ठीक है।
बरोबर।
और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।